तो इस वीडियो में आप वेदिक मेट की एक ट्रिक सीखेंगे इस ट्रिक की मदब से आप 1 से लेकर 100 तक का किसी भी नंबर का टेबल आसानी से कुछी सेकंड्स में अपने माइन में बिना कॉपी या पैन के कैलकुलेट कर सकते हैं तो चलिए कुछ एक्जामपल की मदब से इस ट्रिक को सीखते हैं जैसे फर्स्ट एक्जामपल है इसमें हमें 15-5 जा कितना होता है यह कैलकुलेट करने हैं तो वैसे तो हमें पता है कि 15-5 जा कितना होता है जादतर लोगों को पता ही होता है लेकिन मान लीजिए हमें पता नहीं कि 15,5 जग कितना होता है तो उसके लिए हम क्या करेंगे तो जैसा कि हम जानते हैं कि वेदिक मेहत में क्या होता है हमेशा calculation left to right होता है तो इसमें calculation कहां से होगा left to right होगा तो सबसे पहले हम क्या करेंगे इससे इसको multiply करेंगे तो 15,5 जा 5 फिर क्या करेंगे जीरो इसमें ऐसी लगा लेंगे अब क्या करेंगे इससे इसको multiply करेंगे next step में 55,25 अब क्या करेंगे इन दोनों को add कर लेंगे तो 50 plus 25 क्या होता है 75 तो 15,5 जा कितना होता है 75 होता है चलिए एक next example करते हैं इसमें हमें 75 नाइन जा पता करना है कि 75 नाइन जा कित्ता होता है तो इसको भी वैसी करेंगे पहले इससे इसको multiply करेंगे 4 नाइन जा 63 और एक 0 ऐसी लगा लेंगे फिर इससे इसको multiply करेंगे 5 नाइन जा 45 45 यहां पर लिख लेंगे तो इन दोनों को हम add करेंगे 5 7 6 तो 75 नाइन जा कितना होता है 675 तो दोस्तों जैसे जैसे हम इस trick की practice करेंगे वैसे वैसे हम क्या करने लगेंगे mentally बिना copy up and case इसको क्या करने लगेंगे किसी भी number का table आसानी से निकालने लग जाएंगे चलिए एक last question करते हैं इसमें देखे 93 6 जा कितना होता है यह पता करने हैं तो 96 जा 54 एक zero ऐसे लगा लेंगे 63 जा 18 इन दोनों को बैट कर लेते हैं तो 93 6 जा कितना होता है तो यही क्या इसका answer है तो दोस्तों इस वीडियो में आपने वेदिक मैप की एक special trick सीखी इस trick में आपने सीखा कि किसी भी number जो कि 1 से लेके 100 का कोई भी number है उसका आप table कैसे आतानी से निकाल सकते हैं अगर आपको यह वीडियो पसंद आया तो इसे like और share कीजिए और आपको यह वीडियो कैसा लगा आप उसे हमें comment box में लिखकर बता सकते हैं ऐसे ही और वीडियो हिंदी में सीखने के लिए आप हमारा चैनल अभी जरूर सब्सक्राइब कर लें तो thank you for